नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam Guru में। दोस्तों, हमारी जो बहुत ही महत्वपूर्ण वेब सीरीज चल रही है, वीडियो सीरीज चल रही है रेलवे परीक्षा 2024 के लिए जीके, जीएस और करंट अफेयर्स के जो हम 5000 क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं for RRB NTPC, group D, ALP, junior engineer और RPF एग्जाम्स के लिए। उसके अंतर्गत आज मैं आपके लिए 27 नंबर का वीडियो लेकर आया हूं। उसके पहले मैंने 26 वीडियो सीरीज के कंप्लीट करा दिए। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मैंने प्लेलिस्ट बना दी, जिसका लिंक यहाँ पर ऊपर आई बटन पर जोड़ दूंगा, साथ साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक रख दूंगा जहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों, आपको एक चीज़ बता दूं कि आपको पता होगा कि एएलपी का notification तो आ गया, हमने जैसा कहा था कि 15 से 20 दिन में आ जाएगा, तो आपका notification जारी हो गया है। अब किसी भी समय ntpc, group D, junior engineer और RPF का notification आ सकता है, इसलिए आप अपनी तैयारी को अप टू डेट रखिए। उसी के लिए हम 5000 क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बेस्ड हैं, जिस प्रकार के क्वेश्चन रेलवे द्वारा पूछे जाते हैं। आपको पता होगा कि 5000 क्वेश्चंस हम आपको 100 वीडियो में कंप्लीट कराएंगे और 50 क्वेश्चंस हर वीडियो में आने वाले हैं। इस प्रकार 5000 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। इस वीडियो सीरीज के कुछ रूल्स भी हैं, आपको हर क्वेश्चन के लिए 10 सेकंड का वक्त मिलेगा। 10 सेकंड में आपको कमेंट बॉक्स में उस क्वेश्चन का सही उत्तर देना है। साथ साथ मैं आपको बता देता हूं कि आपको आखिरी में जरूर बताना है कि आपको 50 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर पता थे। कोशिश कीजिएगा कि आपके मार्क्स हमेशा 40 से 45 के बीच में रहें। अगर आप चाहते हैं कि जीके, जीएस और करंट अफेयर्स आप 100% सही करना चाहते हैं एग्जाम में। आपको एक और चीज़ बता दूं कि रिवीजन के लिए हम हर वीडियो में पिछले वीडियो से जितने वीडियो आए हैं उससे कुछ क्वेश्चन रिपीट करते हैं, जिससे कि आपके मार्क्स भी इंक्रीज होते जाए और आपको पता पड़ता जाए कि आपको क्वेश्चंस याद भी हो रहे हैं या नहीं याद हो रहे हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज है, जिस भी बच्चे ने फॉलो कर लिया अच्छे से तो यकीन मानिए कि आपको जितने भी एग्जाम्स होने वाली है रेलवे की 2024 में, उसमें जीके, जीएस और करंट अफेयर्स में 100% मार्क्स आने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज का हमारा 27वें नंबर का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपको हमारी ये सीरीज़ पसंद आई है तो आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को व्हाट्सएप पर शेयर ज़रूर कर दें। व्हाट्सएप, फेसबुक सब जगह शेयर ज़रूर कर दें। साथ साथ वीडियो के आखिरी में आपको ज़रूर बताना है कि आपके नंबर कितने आए हैं और आप किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप ntpc की तैयारी कर रहे हो, ग्रुप d की तैयारी कर रहे हो, RPF की तैयारी कर रहे हो, या फिर अगर आप जूनियर इंजीनियर की तैयारी कर रहे हैं या फिर एएलपी, जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में आखिरी में जरूर बताएं और प्लीज़ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। केरल राज्य के उच्च साक्षरता का कारण है, बतलाएंगे केरल राज्य के उच्च साक्षरता का क्या कारण है। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी, सुविकसित सामाजिक अवसंरचना। क्या है इसका कारण? सुविकसित सामाजिक अवसंरचना। निम्न में से कौन सा कमरे के तापमान पर एक द्रव है?
इसका सही उत्तर है option number C is right answer, francium, जो कि कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है। नाइक्रोम के तार हीटिंग एलिमेंट के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं, तो क्यों किए जाते हैं? तो इसका सही तो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, बी और सी दोनों। इसका विशिष्ट प्रतिरोध उच्च होता है, लाल तप्त होने पर ऑक्साइड नहीं बनता। कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी होती है। कपास की खेती के लिए इनमें से कौन सी मिट्टी सबसे अच्छी होती है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों option number A is right answer, काली मिट्टी, जो कि कपास की खेती के लिए सबसे अच्छी मिट्टी मानी जाती है। भारत में अंतःस्थलीय जलमार्ग के लिए प्रयोग की जाने वाली नदी कौन सी है? अंतःस्थलीय जलमार्ग के लिए इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए गंगा नदी का प्रयोग किया जाता है अंतःस्थलीय जलमार्ग के लिए। किसका? गंगा नदी का। वंशगति की इकाई क्या है? वंशगति की इकाई क्या है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी जीन। वंशगति की इकाई क्या होती है दोस्तों? जीन को माना जाता है। राष्ट्रकूट काल में राष्ट्र प्रांत का प्रधान क्या कहलाता था? बतलाएंगे। राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। क्या कहा जाता था? राष्ट्रपति कहा जाता था उसको। रॉकेट में किस प्रकार का ईंधन प्रयुक्त होता है? तो रॉकेट में किस प्रकार का ईंधन प्रयुक्त होता है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी प्रणोदक। किस प्रकार का ईंधन प्रयुक्त होता है? प्रणोदक। पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहां पर स्थित? बताएंगे दोस्तों कहां पर स्थित है पचमढ़ी? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। पचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहां पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। जायकवाड़ी परियोजना किस नदी पर स्थित है? बतलाएंगे जायकवाड़ी परियोजना इनमें से किस नदी पर स्थित है। दोस्तों इसका सही उत्तर होगा option number C right answer, Godavari नदी पर स्थित है जायकवाड़ी परियोजना।
2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत का सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य इनमें से कौन सा है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number B right answer, Arunachal Pradesh सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य है 2011 की जनगणना अनुसार। निम्नलिखित में से कौन सा बैंक मुख्यतः लघु उद्योगों के संबंध में कार्य करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A is right answer, SIDBI. कौन करता है? सिडबी। अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी? बतलाएंगे कौन सी लिपि हुई थी दक्षिण भारत में प्रवर्तित? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए ब्राह्मी लिपि अशोक के काल में दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी ब्राह्मी लिपि। भारत में कितने राज्यों में द्विसदनात्मक विधानमंडल है? बतलाएंगे दोस्तों कितने राज्यों में है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन सी सात राज्य। अगर किसी भी स्टूडेंट को पता है कौन से राज्य हैं तो बताएं कमेंट बॉक्स में। Very good. पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में सर्वाधिक महत्वपूर्ण जानकारी का स्रोत क्या है? तो किससे मिलती है अपने को सबसे महत्वपूर्ण जानकारी? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी भूकंप विज्ञान से मिलती है पृथ्वी की आंतरिक संरचना के संबंध में जानकारियां। पुरान पराना तथा पराग्वे नदियों के संगम के पश्चात इसका सम्मिलित नाम हो जाता है, क्या बोलते हैं इसको? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी ला प्लाटा। क्या बोलते हैं पराना और पराग्वे नदियों के संगम को? ला प्लाटा। फोटान किसकी मूलभूत यूनिट है? तो फोटान किसकी मूलभूत यूनिट होता है बताएंगे कमेंट बॉक्स में। इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए प्रकाश की। फोटान किसकी मूलभूत यूनिट होता है? प्रकाश की। ध्वनि तीव्रता की डेसिबल में वह अधिकतम सीमा जिसके ऊपर व्यक्ति सुन नहीं सकता है, तो क्या होती है वो लिमिट? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी 95 डेसिबल। इसके ऊपर व्यक्ति सुन नहीं सकता है, 95 डेसिबल। बिना शल्य चिकित्सा के पथरी का इलाज किया जाता है, किस पद्धति के द्वारा किया जाता है? आपने सुना भी होगा। इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन सी लेजर पद्धति के द्वारा किया जाता है पथरी का इलाज।
किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो किसकी मौजूदगी के कारण ऐसा होता है? हेपेरिन के कारण ऐसा होता है कि हमारे शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है, हेपेरिन। घन कृषि क्षेत्रीय कार्यक्रम आई डबल ए पी कब प्रारंभ किया गया था? तो किस वर्ष प्रारंभ किया गया था बतलाएंगे। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौसठ पैंसठ ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। बंगाल की निम्नलिखित फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई कहां पर है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी हुगली। निम्न में मिश्रण है, बताना है आपको इनमें से कौन सा मिश्रण की श्रेणी में आता है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी इस्पात। इस्पात एक मिश्रण की श्रेणी में आता है। निम्नलिखित में से किस एक में विश्व की बृहत्तम पशुधन सम्मिश्र है? दोस्तों इसका सही उत्तर होगा option number C right answer, Bharat में सबसे अधिक पशुधन, मतलब सबसे अधिक पशु पाए जाते हैं। न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C right answer, mitochondria. Vidhan Parishad की सदस्य संख्या कम से कम कितनी होनी चाहिए? तो कितनी होनी चाहिए बतलाएंगे। इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन ए चालीस। विधान परिषद की सदस्य संख्या कम से कम चालीस होनी चाहिए। जापान का नागासाकी नगर किस द्वीप पर स्थित है? जापान का नागासाकी नगर इनमें से किस द्वीप पर स्थित है? इसका राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन डी क्यूशु। क्यूशु द्वीप पर स्थित है जापान का नागासाकी नगर। एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने दिया था? तो किसने दिया था एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी बीडल व टेटम ने दिया था एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत।
शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई थी? बतलाएंगे दोस्तों कहाँ पर स्थित है मोती मस्जिद? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी आगरा में स्थित है मोती मस्जिद, शाहजहां ने बनवाई है जो। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? बतलाएंगे किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र, मतलब तीनों ही नदियां तिब्बत से निकलती है। निम्नलिखित में से किस स्थान को Periplus of the Erythraean Sea में पोर्ट के नाम से संबोधित किया गया? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number B right answer Arikamedu को। किसको किया गया है? अरिकामेट। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या बाहर निकलता है? बताएंगे दोस्तों प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या बाहर निकलता है? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन सी ऑक्सीजन। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में कौन बाहर निकलता है? ऑक्सीजन निकालती है, निकलती है बाहर। समुद्री खरपतवार निम्नलिखित में से किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? बतलाएंगे किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों option number D right answer iodine का। समुद्री खरपतवार आयोडीन का एक महत्वपूर्ण स्रोत होता है। रात्रि को आकाश में कौन सा ग्रह लाल दिखता है? बतलाएंगे कौन सा ग्रह लाल कलर का दिखाई देता है रात्रि में? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी मंगल ग्रह, जो कि रात में लाल कलर का दिखाई देता है ग्रह। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है, किस प्रक्रिया से होता है? बतलाएंगे उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है। इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन बी अप्रत्यक्ष रूप से। उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कैसे होता है? चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से। श्रीलंका को पहले किस नाम से जाना जाता था? श्रीलंका को पहले किस नाम से जाना जाता था? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों option number B right answer Ceylon नाम से जाना जाता था। श्रीलंका को पहले सिलोन नाम से जाना जाता था। निम्नलिखित में से कौन वन आधारित उद्योग नहीं बतलाएंगे, इनमें से कौन सा वन आधारित उद्योग नहीं है?
इसका सही उत्तर दोस्तों सीमेंट उद्योग, जो कि एक वन आधारित उद्योग नहीं है। बाकी लाह, कागज और खेल सामग्री ये तीनों ही वनों पर आधारित उद्योग हैं। अशोक लीलैंड नाम से नाम के ट्रकों का उत्पादन किस औद्योगिक घराने द्वारा किया जा रहा है? आपने देखे होंगे ये अशोक लीलैंड वाले। तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number D is right answer, Hinduja group के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? हिंदुजा ग्रुप। राकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है? बतलाएंगे राकेट की कार्यप्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित होती है। इसका सही उत्तर दोस्तों option number A is right answer, Newton के तृतीय नियम पर आधारित होती है राकेट की कार्यप्रणाली। केगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर स्थित है? बतलाएंगे केगा परमाणु विद्युत संयंत्र कहाँ पर स्थित है। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए कर्नाटक। कहाँ पर स्थित है केगा परमाणु विद्युत संयंत्र? कर्नाटक में स्थित है। Option number A is right answer. Bharat की जनसंख्या के इतिहास में जनांकिकी विभाजन वर्ष कहा जाता है, तो किस वर्ष को कहा जाता है? इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए 1921 को माना जाता है जनांकिकी विभाजन वर्ष 1921। वर्ष दीर्घतम होता है, बताना है कि किस ग्रह पर सबसे बड़ा साल होता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों option number C right answer, Neptune पर। कहां पर होता है सबसे बड़ा साल? नेपच्यून पर। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विश्वसनीय जानकारी प्राप्त करने का सबसे प्रमुख स्रोत इनमें से कौन सा है? इसका सही उत्तर दोस्तों option number A is right answer, भूकंप विज्ञान। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है, तो बतलाएंगे दोस्तों तो किसके द्वारा हटाया जा सकता है? संसद के द्वारा। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से संसद द्वारा हटाया जा सकता है। किस देश में भूकंप से उत्पन्न विनाशकारी समुद्री तरंगों को सुनामी कहते हैं? तो कहां से निकला था नाम सुनामी? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जापान। जापान में जब भूकंप आया था तो उसके बाद सुनामी आई थी, तो option number B right answer Japan. हीरा है, बतलाएंगे हीरा क्या है? तत्व, यौगिक, मिश्रण या फिर तरल? कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए।
इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A is right answer, तत्व। हीरा तत्व की श्रेणी में आता है। किसमें आता है? तत्व की श्रेणी में। निम्नलिखित देशों में से किसे झीलों की वाटिका या फिर झीलों की नगरी कहा जाता है? बतलाएंगे दोस्तों किस देश को कहा जाता है झीलों की नगरी? इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए फिनलैंड। फिनलैंड को झीलों का देश भी कहा जाता है, फिनलैंड। निम्नलिखित में से कौन धात्विक खनिज है? बतलाएंगे निम्नलिखित में से कौन धात्विक खनिज है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन डी सोना। धात्विक खनिज की श्रेणी में कौन आता है? तो सोना आता है। जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते उन्हें क्या कहते हैं? इसका सही उत्तर होगा दोस्तों ऑप्शन बी अनावृत बीजी। उन्हें क्या कहते हैं? अनावृत बीजी। टिस्को संयंत्र किसके नजदीक स्थित है? टिस्को संयंत्र इनमें से किसके नजदीक स्थित है? इसका सही उत्तर है option number D right answer, Tata Nagar के पास। कहां पर स्थित है? टाटा नगर के पास। तो दोस्तों आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। रेलवे का जो हम पाँच हज़ार क्वेश्चंस कंप्लीट कर रहे हैं उसके अंतर्गत आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है। अब आपको कमेंट बॉक्स में आपको ये बताना है कि आपको पचास में से इस वीडियो में कितने मार्क्स आए। साथ साथ आप कमेंट बॉक्स में ये भी जरूर बताएं कि आप रेलवे की किस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। अगर ntpc की कर रहे हैं तो ntpc लिखिए, ग्रुप d की कर रहे हैं तो ग्रुप d लिखिए, या फिर alp, rpf या फिर आप जूनियर इंजीनियर, जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, जिससे कि हम नेक्स्ट वीडियो इस तरह के बनाएं जिसमें इन एग्जाम्स के क्वेश्चंस ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर पाएँ। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप पर जरूर शेयर करें और वीडियो को प्लीज़ एक लाइक जरूर करें। वीडियो देखने के बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।